Hello friends, good morning. Welcome to this lecture series by AllyLearn, and today's our topic of discussion is introduction to alternating series. यानी इस लेक्चर में हम Alternating Series को इंट्रोड्यूस करेंगे कि Alternating Series क्या होती है। तो चलिए इसको इंट्रोड्यूस करने के लिए हमने series में अभी तक जो जो पढ़ा है उसको एक बार रिकॉल कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले हमने series की डेफिनेशन पढ़ी। Series की डेफिनेशन क्या थी, यानी किस एक्सप्रेशन को हम series बोलते थे। An expression of the form summation a n where n going from 1 to infinity is said to be an infinite series. जहां पे ए एन क्या थे हमारे, a n are real numbers. इसके बाद हमने इसकी कन्वर्जेंस की डेफिनेशन पढ़ी। तो series को कन्वर्जेंस कब बोलते थे हम, when its sequence of partial sum S n is convergent. जहां पे एस एन क्या होता था हमारा, a one plus a two plus a n. और अगर इसकी हमें फाइनाइट लिमिट मिलती थी एल, यानी एक रियल नंबर, तो हम बोलते थे this series is convergent and this sum is actually equals to L. But किसी series की कन्वर्जेंस शो करने के लिए डेफिनेशन हमें हमेशा हेल्प नहीं करती, क्योंकि ये बहुत डिफिकल्ट टूल है। तो इसी वजह से इसके बाद हमने बहुत सारे टेस्ट पढ़े जिसकी हेल्प से हम बता सकते थे कि series हमारी कन्वर्जेंट है या नहीं है। जैसे हमने रेशियो टेस्ट पढ़ा, कोसिस एनथ रूट टेस्ट पढ़ा, और भी हमने बहुत सारे टेस्ट पढ़े। यानी हम series की लिमिट की परवाह ना करते हुए सिर्फ उसकी कन्वर्जेंस की बात अगर करें तो हमने ये बहुत सारे टेस्ट पढ़े हैं जहां पे हम इन टेस्ट की हेल्प से हम बता पाए कि series हमारी कन्वर्जेंट है कि नहीं है। बट ये टेस्ट अप्लाई करने के लिए हमारे पास एक कंडीशन थी। क्या कंडीशन थी कि ये टेस्ट जितने भी हमने अभी तक टेस्ट पढ़े हैं, ये मैंने यहाँ पे दो ही लिखे हैं, लेकिन इनके अलावा भी हमने पढ़े हैं, कंपैरिजन टेस्ट पढ़ा है। इन सब में क्या था कि जो हमारी series थी वो कैसी थी, positive term series. यानी ये टेस्ट अप्लाई करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, a n is greater than zero. यानी अभी तक हमने सिर्फ positive term series को ही डिटेल में पढ़ा है, या फिर मैं ये कहूं कि अभी तक जितना भी हमने पढ़ा है उसकी हेल्प से हम positive term series की कन्वर्जेंस चेक कर सकते हैं कि वो कन्वर्जेंट है कि नहीं है। बट series तो हमारी जरूरी नहीं है कि हमेशा positive term series ही हो, हमारे पास ऐसी series हो सकती है one plus two plus three minus three minus four minus five plus six and so on. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फर्स्ट टर्म पॉजिटिव है, सेकंड पॉजिटिव है, थर्ड पॉजिटिव है, फोर्थ नेगेटिव है, सिक्स्थ नेगेटिव है, उसके बाद फिर पॉजिटिव है। तो यानी यहाँ पे positive term series नहीं है हमारे पास। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करेंगे, यानी how to handle a series summation a n where a n is an arbitrary real number, यानी यहाँ पे ए एन हमारा पॉजिटिव होना जरूरी नहीं है। तो इन series को कैसे हैंडल कर सकते हैं? देखिए, हम जो भी आगे एक्सटेंड करते हैं हमारी स्टडी, तो हमारा मोटिव होता है कि जो हमने अभी तक पढ़ा है उसका हम यूज कर पाए। और अभी तक हमने series में अगर देखें तो क्या पढ़ा है, positive term series. तो क्या इस series के करस्पॉन्डिंग हम एक positive term series डिफाइन कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए समेशन ए एन, यहाँ पे ए एन हमें नहीं पता कि पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, लेकिन अगर हम ये series कंसीडर करें समेशन मोड ए एन, तो ये देखिए इससे समहाउ रिलेटेड है क्योंकि इसकी टर्म्स जो है वो ए एन ही है यहाँ पे, यानी मोड ए एन। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो सारी की सारी टर्म्स है मोड ए एन, हमें पता है मोड ए एन हमेशा ग्रेटर देन जीरो होता है अगर ए एन हमारा नॉन जीरो हो तो। So we can say that it is a n greater than equals to zero. और series में कोई टर्म हमारी जीरो हो तो उससे हमें कोई इफेक्ट नहीं पड़ता हमारी कन्वर्जेंस पे। तो हम ये ratio Cauchy test ratio test हम कह सकते हैं कि a n greater than equals to zero इन पे भी लगा सकते हैं। तो देखिए ये हमें एक positive term series मिल गई। तो जो टेस्ट अभी तक हमने पढ़े हैं उनकी हेल्प से हम इस series की कन्वर्जेंस इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। अब देखिए ये कन्वर्जेंट है, that means कि समेशन सीक्वेंस एस एन जो है इसकी एक फाइनाइट लिमिट है, that means this series has a finite limit L. और ये देखिए यहाँ पे हम सारी पॉजिटिव टर्म्स ऐड कर रहे हैं और यहाँ पे कुछ पॉजिटिव है कुछ नेगेटिव है, लेकिन ये सारी की सारी इससे छोटी होंगी, तो ये सम एल से छोटा होगा and actually this sum is some finite real number. Hence अगर ये series कन्वर्जेंट है तो ये series भी क्या होगी, कन्वर्जेंट होगी। सो, इसकी कन्वर्जेंस फाइंड आउट करने का एक फॉर्मूला तो हमने याद कर लिया, जिसमें हम समेशन ए एन को ना देख के इसके corresponding summation mod a n series को देखते हैं, और अगर वो कन्वर्जेंट है तो हमारी गिवन series भी कन्वर्जेंट होगी। ठीक है, तो ये तो हमने इसकी हेल्प से फाइंड आउट किया। क्या हम इसके बिना हेल्प भी इसकी कन्वर्जेंस डिफाइन कर सकते हैं? ऑब्वियसली कर सकते हैं। हमारे पास ऐसी सिचुएशन भी हो सकती है कि ए एन कन्वर्जेंट हो बट ये series कन्वर्जेंट ना हो, समेशन ए एन कन्वर्जेंट हो but summation mod a n convergent ना हो। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास दो केसेस बने, one is summation a n is convergent, this converges and this implies summation A n converges, but when this converges this does not implies summation mod a n is convergent. ठीक है, तो यहाँ पे देखिए when summation a n is convergent, we are talking about convergent, so we have two cases, summation mod a n convergent, the second summation mod a n not convergent. When this summation a n is convergent, we say that the series a n converges absolutely. तो इसको हम क्या बोलते हैं? Absolute convergence. So when summation mod a n not converges, तो यहाँ पे फिर से हमारे पास दो केसेस हो सकते हैं। One is summation a n converges and the second is summation a n diverges. अगर ये कन्वर्जेंट है तो यहाँ तो हमारे पास एक ही केस है कि समेशन ए एन भी कन्वर्जेंट होगा। But when summation a n is not convergent, we have two cases. One is summation a n diverges and second is summation a n convergent. So in this case, when summation a n is convergent but summation mod a n is not convergent, in this case we say that summation a n converges conditionally. और ये सारी डिस्कशन हम किसके लिए कर रहे हैं? When the term a n is not necessarily positive. So in general series summation a n के लिए हमारी कन्वर्जेंस दो तरीके की हो गई। First is conditional and the second is absolute. अब देखिए एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस, इसमें क्या करते हैं हम? समेशन मोड ए एन, इस series को ही एनालाइज करते हैं, यानी positive term series को एनालाइज करते हैं, जिसके हमने बहुत सारे मेथड पढ़े हुए हैं। तो किसी भी series के लिए एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस चेक करना आसान है हमारे लिए, क्योंकि positive term series को हैंडल करना हमारे लिए आसान है। बट कंडीशनल कन्वर्जेंस देखिए, यानी when summation a n is not convergent, इस केस में series को हैंडल करना आसान नहीं है। ठीक है, यानी किसी आर्बिट्रेरी series की कंडीशनल कन्वर्जन चेक करना इतना आसान नहीं है। ऑब्वियसली अगर हमारे पास positive term series है, then these convergence, absolute convergence, conditional convergence are equivalent, क्योंकि कंडीशनल कन्वर्जेंट तो कोई positive term series होगी ही नहीं। अगर समेशन ए एन कन्वर्जेंट है तो मोड समेशन ए एन भी कन्वर्जेंट होगा, क्योंकि mod summation a n summation a n के ही इक्वल होगा अगर ए एन हमारा पॉजिटिव नंबर है तो। ये देखिए summation a n where a n is greater than equal to zero, तो मोड ए एन क्या होगा? इक्वल टू ए एन, क्योंकि ए एन हमारा पॉजिटिव है, तो summation mod a n is summation a n. So अगर ये कन्वर्जेंट है तो ये series भी कन्वर्जेंट होगी, यानी कोई भी positive term series हमारी कंडीशनली कन्वर्जेंट नहीं होगी कभी भी। वो कन्वर्जेंट होगी तो एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट होगी, और एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट होगी तो कन्वर्जेंट होगी। बट आर्बिट्रेरी टर्म series के केस में ऐसा नहीं है। आर्बिट्रेरी टर्म series के केस में series अगर एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस है तो वो इंप्लाइज करता है कि कन्वर्जेंट है वो, बट अगर कन्वर्जेंट है दिस डज नॉट इम्प्लाइज कि वो एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट है, जिसकी वजह से हमारे पास एक तरीके की कन्वर्जेंट आ गई, that is conditional convergent. So conditional convergent हर केस में तो पॉसिबल नहीं है चेक करना अभी के लिए, मतलब जितनी स्टडी हम कर रहे हैं अपने कोर्स में। बट एक स्पेशल series है हमारे पास जिसकी हम कंडीशनल कन्वर्जेंस चेक कर सकते हैं, और वो series क्या है हमारी, alternating series. So alternating series क्या होगी, जैसे इसके नाम से ही पता चल रहा है अल्टरनेटिंग, यानी वहां पे कुछ ना कुछ तो अल्टरनेटिंग होने वाला है। क्या अल्टरनेटिंग होने वाला है? That is the sign of term, यानी a series of the form minus one की power n a n. This type of series is said to be alternating series if a n is greater than or equals to 0. और 0 तो हमें कोई इफेक्ट करता नहीं है, so we can also say that a n is greater than 0. यानी series कैसी होगी, a naught minus a one plus a two minus a three plus a four minus a five plus a six and so on. देखिए एक हमारे पास पॉजिटिव साइन है, एक नेगेटिव साइन है, एक पॉजिटिव साइन है, एक नेगेटिव साइन है, एक पॉजिटिव साइन है। क्यों? क्योंकि a naught, a one, a two ये सारे हमारे पॉजिटिव नंबर है। अगर ये कंडीशन हम ना लगाएं इस पे कि ये पॉजिटिव नंबर है, तो तब हम नहीं बोल सकते कि यहाँ पे एक पॉजिटिव साइन है और एक नेगेटिव साइन है, क्योंकि अगर हम ये कंसिडर करें one minus minus three, this is actually same as one plus, तो देखने में लग रहा है कि यहाँ पे प्लस साइन है, यहाँ पे माइनस साइन है, बट ऐसा नहीं है, ठीक है। So signs are alternating, so these kind of series are known as alternating series. So आने वाले लेक्चर्स में इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे, इसकी कन्वर्जेंस कैसे चेक करते हैं, एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस कैसे चेक करते हैं, कंडीशनल कन्वर्जेंस कैसे चेक करते हैं। सो, इस लेक्चर में एक बात तो श्योर है हमारे पास कि आर्बिट्रेरी टर्म series के लिए हमारे पास एक टेस्ट तो फाइनल है, that is absolute convergence test. यानी अगर हम series को शो कर दें कि वो एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है तो वो series क्या होगी हमारी, कन्वर्जेंट होगी। सो, इस लेक्चर में इतना ही। In coming lectures we will discuss the alternating series in detail. Thank you.